हेलो दोस्तों, iqplusacademy में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग Bihar Sachiwalay sahayak के जो previous year का क्वेश्चन है सी जी एल 2 का, तो उसको हम लोग आज डिस्कस करेंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं। आज का अपना पहला प्रश्न है, साइलेंट वैली या मुख्य घाटी किस राज्य में अवस्थित है? हमारे पास ऑप्शन है तमिलनाडु, गोवा, जम्मू कश्मीर, केरल। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा केरल, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, गोवा किस नदी पर अवस्थित है? तो दोस्तों गोवा का जो राजधानी है वो है पणजी, और पणजी जो है वो मांडोवी नदी के किनारे स्थित है दोस्तों। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। समदाब रेखाएं निम्नलिखित में से किसको प्रदर्शित करती हैं, है ना। तो समदाब रेखाएं दोस्तों समान वायुमंडलीय दाब को प्रदर्शित करती है, है ना। समान वायुमंडलीय दबाव, एक्चुअली समान वायुमंडलीय दबाव जिस जिस जगह पे होता है तो उस दोनों के अगर एक लाइन में हम लोग मिला ले, ड्रॉ कर ले, तो उसी रेखा को हम लोग सब समदाब रेखाएं कहते हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। इनमें से कौन सी नदी कच्छ के रण में समाहित होती है? तो दोस्तों जैसा कि हमें पता है लूनी नदी अरावली पर्वत से होकर निकलती है और जाकर कच्छ के रण में समाहित हो जाती है दोस्तों। और इसका कुल लेंथ जो है वो 320 किलोमीटर का है दोस्तों, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर नॉर्मन ई बोरलॉग किस देश से थे? एक्चुअली उस समय का ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है दोस्तों, तो अभी हमें करंट अफेयर्स वाला सेक्शन भी देख लेना है अच्छे से, है ना। चलिए ये भी आप देखिएगा कि कितने करंट अफेयर्स के क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आपको सिलेबस का भी एक आइडिया हो जाएगा, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले तो ये एक्चुअली अमेरिका से बिलोंग करते थे। चलिए देख लेते हैं, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद छुआछूत उन्मूलन से संबंधित है? तो दोस्तों आपको पता है जो छुआछूत उन्मूलन से संबंधित कौन सा अनुच्छेद है दोस्तों, तो अनुच्छेद है 17, है ना। आपको पता ही है अनुच्छेद 14 में आपको कानून के बारे में बात की जाती है, है ना। ये आपका बात करता है जाति लिंग अनुपात, ऐसा समथिंग में मतभेद ना हो। फिर ये बात करता है 18 जो कि कहता है कि कोई भी उपाधि है उसको ख़त्म कर दिया जाए, जो पहले की उपाधियाँ होती थी राजा राजवाड़ा की, तो ऐसा कुछ है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बिहार पंचायती राज अधिनियम में ग्राम पंचायत की अवधि 5 वर्ष की निर्धारित है, इसकी गणना। अब देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन पूछ रहा है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा दोस्तों। पंचायत निर्वाचन के परिणाम घोषित करने की तिथि से की जाती है। जिस दिन रिजल्ट घोषित हुआ ना, जिस दिन, उसी दिन से काउंट होता है 5 साल, है ना, उसी दिन से काउंट होता है, ना कि पहले से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। राज्यसभा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? देखते हैं राज्यसभा के संदर्भ में।
क्या कह रहा है, मंत्रिपरिषद राज्यसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं। कैसा है क्या? राज्यसभा के प्रति कोई भी उत्तरदायी नहीं होता है दोस्तों, क्योंकि ये वो एक्चुअली संसद के प्रति उत्तरदायी होती हैं, जो कि आपका लोकसभा वाले होते हैं, है ना। तो ध्यान करिएगा, तो ये ऑप्शन आपका गलत है। नेक्स्ट है, विश्वास मत राज्यसभा में लाया जाता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। विश्वास मत जो है वो लोकसभा में एक्चुअली लाया जाता है, क्योंकि लोकसभा में संसद होते हैं जो सीधा ज-, जनता के बीच से चुने जाते हैं, है ना, तो उनके पास ज़्यादा शक्ति होती है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, राज्य सूची के किसी विषय पर संसद कानून बना सकती है, बिल्कुल सही है दोस्तों, संसद ही तो कानून बनाती है ना, तो ये बिल्कुल भी सही है दोस्तों। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। ऑप्शन डी में क्या लिखा हुआ था, धन विधेयक राज्यसभा में लाया जा सकता है, बिल्कुल नहीं, ये लोकसभा में लाया जाता है दोस्तों, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, राष्ट्रीय प्रतीकों के संबंध में नीचे दिए गए कथनों में कौन सा कथन सही नहीं है। राष्ट्रीय प्रतीक की बात कर रहा है, जैसे कि मान लो कि यहाँ पे दिया हुआ है राष्ट्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज की चौड़ाई और लंबाई का अनुपात दो तीन है, बिल्कुल सही है दोस्तों। और जितने उसमें जो अशोक चक्र में तिल्ली कितनी होती है दोस्तों, चौबीस होती है, बिल्कुल सही है। और इसका जो प्रतीक है ना दोस्तों, सिंह शीर्ष, जो सिंह का शीर्ष होता है वो एक्चुअली सारनाथ के अशोक चक्र जो अशोक स्तंभ है ना, एक्चुअली सॉरी अशोक स्तंभ है ना, वो उसको लिया गया है दोस्तों, है ना। तो ये बिल्कुल भी सही नहीं है, तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा दोस्तों। और ये बावन सेकेंड का इसका है दोस्तों आधिकारिक जो टाइम है, है ना। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों, लोकसभा या विधानसभा के निर्वाचन में एक उम्मीदवार अपनी जमानत की राशि खो देगा अगर उसे कुल वैध मतों का कितना वैध मत कितना मत उसको प्राप्त नहीं होगा तो वो अपना जमानत की राशि खो देगा दोस्तों। एक्चुअली क्या होता है पता है, कोई भी इलेक्शन होता है ना तो उसमें कुछ जमानत की राशि के रूप में सिक्योरिटी मनी जिसको हम लोग जैसे बोलते हैं अपने लोकल भाषा में, तो वैसा कुछ पैसे जमा करने होते हैं, है ना, जमा करने होते हैं कुछ पैसे, तो वो पैसे जमा करने होते हैं और वो पैसे आपको तभी मिलेंगे, या तो आप हारो या जीतो इलेक्शन, उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन वो पैसे मिलने के एक कंडीशन है, वो क्या है कि आपको टोटल मत जो होता है ना, टोटल वोट पड़ा जो आपके एरिया में, आपका जहाँ भी आप लड़ रहे हो, है ना, जहाँ के आप प्रत्याशी हो वहाँ टोटल जो वोट मिलता है ना उसका वन सिक्स्थ आपको मिलना चाहिए, तभी आपको जमानत की राशि मिलेगी, नहीं तो नहीं मिलेगी दोस्तों, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन दिसंबर अठारह सौ पचासी में कहाँ हुआ था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, बम्बई के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विद्यालय में हुआ था, जो कि पुणे में पहले होना था लेकिन नहीं हो पाया कुछ कारणवश, है ना। और इसके अध्यक्ष जो थे दोस्तों वो कौन थे, डब्ल्यू सी बनर्जी थे, है ना, ध्यान करिएगा। और इसके महासचिव कौन थे दोस्तों, तो वो खुद जो संस्थापक थे राष्ट्रीय कांग्रेस के, वो कौन थे दोस्तों, ए ह्यूम ही थे। और इसमें टोटल कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया था दोस्तों, तो बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। ये भी एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो याद करिएगा, है ना दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, एक दल लोकसभा में विपक्षी दल होने का दावा करता है, इसके पास न्यूनतम कितने सांसद लोकसभा में होने चाहिए? देखिए, अगर कोई दल विपक्षी दल होने का दावा करता है, जैसे मान लीजिए कि अभी अपने बिहार में नीतीश कुमार जी की सरकार है और विपक्षी दल है राजद, तो राजद जब दावा किया होगा ना तो उसके पास कम से कम पचपन कैंडिडेट सीट होना चाहिए था, तो उसके पास है तो उसने दावा किया तो वो विपक्षी दल है। लेकिन ऐसा हो अभी के टाइम में अगर नेशनल वाइज हम लोग देखें तो कांग्रेस के पास पचपन नहीं है, मतलब पचपन से कम है, फिर भी कुछ रीज़न से वो आ जाता है ना। कांग्रेस के पास अगर उसको विपक्षी दल का नेता बन, विपक्षी दल बनना है तो उसको पास कम से कम पचपन होना चाहिए, है ना। चलिए, मतलब मैंने बताया बस, मुझे आइडिया नहीं है कि कांग्रेस के पास टोटल कितने नंबर ऑफ सीट्स है एक्चुअली, सॉरी। मतलब एक विपक्षी दल होने के लिए कंडीशन है ना, पचपन होना चाहिए। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है दोस्तों। चलिए अगला प्रश्न है, ग्राम पंचायत का कोई सदस्य हस्तलिखित आवेदन मुखिया को समर्पित कर त्यागपत्र दे सकता है। आवेदन समर्पित करने के कितने दिनों बाद त्यागपत्र प्रभावी माना जाएगा? मुखिया जी को ले जाकर कोई सरपंच अगर अपना त्याग देना सकता है, त्यागपत्र देना चाहता है, तो वो ले जाकर मुखिया जी को दे देगा। तो जिस दिन दिया उसके सात दिन बाद ही वो वैलिड माना जाएगा। सात दिन के अंदर वो चाहे तो फिर से रिटर्न लेकर अपना इरादा बदल सकता है, है ना। तो ऐसा कुछ है, तो सात दिन तक ही होगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत में स्वतंत्रता के बाद प्रथम आम चुनाव कब संपन्न कराया गया? तो दोस्तों स्वतंत्रता के बाद पहली बार जब आम चुनाव हुआ था वो उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था दोस्तों, है ना। उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ बावन तक चला था, है ना। बावन के फरवरी, हाँ फरवरी तक ही चला था, फरवरी लास्ट तक। तो यही हुआ था दोस्तों, और उस समय रिजल्ट आया था। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग देखते हैं। नरेगा योजना का खर्च केंद्र और राज्य के बीच किस अनुपात में वहन किया जाता है? तो दोस्तों नरेगा योजना में सबसे ज़्यादा तो कंट्रीब्यूशन होता है वो सेंट्रल का होता है दोस्तों, और फिर राज्य का थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूशन होता है, है ना। तो ये रेशियो जो है वो दोस्तों नाइन्टी टेन, नाइन्टी और टेन का है, है ना, नब्बे और दस का रेशियो है ना। नब्बे हो गया आपका सेंट्रल का और दस हो गया आपका राज्य का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। पंचवर्षीय योजनाओं में कौन सी योजना अनावृष्टि और दो युद्धों के कारण प्रभावित रही? अब देखिए दोस्तों, अपने भारत के इतिहास में दो युद्ध एक ही पंचवर्षीय योजना में कब हुए थे? तो आपको पता ही है, 1962 में हुआ था चाइना से और 1965 में हुआ आपका पाकिस्तान से। इस बीच हमको बहुत बड़ा लॉस हुआ हमारे देश को दोस्तों। इसका जो भी बजट था वो बहुत ज़्यादा मतलब लॉस में गया था दोस्तों। ये पहला ऐसा टाइम था जब अपना बजट लॉस में गया था दोस्तों, नहीं तो इसके पहले हमेशा प्रॉफिटेबल रहा था। तो ऑप्शन इसका सी हो जाएगा दोस्तों। ये तीसरा पंचवर्षीय योजना था, है ना। चलिए ऑप्शन बी हो जाएगा दोस्तों, ध्यान करिएगा। चलिए, बिहार में किसान सभा की स्थापना किनके द्वारा की गई? तो दोस्तों हमें पता है अपने इतिहास को जब हम लोग पढ़ते हैं तो अपने सबसे बड़े किसान नेता कौन है दोस्तों? तो सहजानंद सरस्वती जी हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है दोस्तों। और इन्होंने बिहार प्रांतीय किसान सभा की स्थापना 1927 में करी थी और इसके अलावा एक नेशनल लेवल पे भी करी थी दोस्तों 1936 में, ध्यान करिएगा, अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना। और जिस, जिसका प्रथम सम्मेलन कहाँ हुआ था दोस्तों? लखनऊ में हुआ था। कहाँ हुआ था? लखनऊ में, है ना, ध्यान करिएगा, लखनऊ में हुआ था। और इसके महासचिव कौन थे दोस्तों? तो वो एन जी रंगा जी थे, ध्यान करिएगा, है ना, एन जी रंगा जी थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। 1807 में प्रकाशित नील दर्पण नील की खेती करने वाले की दुर्दशा चित्रित करता है। नील दर्पण के रचनाकार कौन है? जैसा कि हमें पता है दोस्तों, आपने तो पढ़ा होगा इतिहास तो आपको पता ही होगा, दीनबंधु मित्र जी इनके रचनाकार है। इन्होंने जो नील की खेतिहर थे उनके दुर्दशा को बहुत ही अच्छे से उसमें बताया था दोस्तों, कैसे कैसे उनको टॉर्चर किया जा रहा था, है ना, अंग्रेजों और जो भी उसके ऊपर के अधिकारी थे उन लोग के द्वारा। तो ये सब चीज़ें इसमें लिखी गई थी दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। नीचे दी गई कमेटियों में किसका संबंध पंचायती राज से है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए, यहीं पे जो दिया हुआ है बलवंत राय मेहता कमेटी। इनकी कमेटी एक बनाई गई थी जिससे पंचायती राज को आगे के तरफ बल मिला। अपना अगला प्रश्न है दोस्तों, सामुदायिक विकास कार्यक्रम का सार था। सामुदायिक विकास, सामुदायिक विकास मतलब लोक भागीदारी यहाँ होना चाहिए तभी ना सामुदायिक विकास होगा। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा दोस्तों। चलिए, द्रोणाचार्य पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? कितना इजी है ना, द्रोणाचार्य पुरस्कार किसी प्रशिक्षण के लिए दिया जाता होगा क्योंकि ये गुरु का पुरस्कार है ना। चलिए, तो इसका ऑप्शन सी हो जाएगा दोस्तों। अर्जुन जैसे महापुरुषों को इन्होंने किया, फिर आपका एकलव्य इनके, इनको गुरु मानकर अपना पूरा प्रशिक्षण कंप्लीट किए, अपना जो भी विधि था अस्त्र शस्त्र सीखने का था। तो द्रोणाचार्य कहीं ना कहीं बहुत बड़े एक इतिहास में आदमी है, है ना, गुरु हैं एक्चुअली। चलिए, राष्ट्रीय खेल दिवस 29 अगस्त को मनाया जाता है, किसके संबंधित है दोस्तों? किससे संबंधित है? तो एक महान खिलाड़ी थे दोस्तों जो हिटलर के समय में हुआ करते थे, है ना, मेजर ध्यानचंद, हॉकी के जादूगर जिनको कहा जाता है, है ना, इन्हीं के जयंती पर मनाया जाता है दोस्तों। चलिए, मैग्सेसे पुरस्कार, ये एक्चुअली फिलीपींस के जो राष्ट्रपति थे ना दोस्तों, रामोन मैग्सेसे, उनके नाम पे दिया जाता है ना, ध्यान करिएगा, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए, बाईसवें शीतकालीन ओलंपिक खेल किस देश में आयोजित किए गए थे? तो दोस्तों ये रसिया में आयोजित किया गया था, है ना। चलिए देखिए ये सब करंट अफेयर्स के भी देखिए, अभी तक हम लोग को 3 से 4 क्वेश्चन करंट अफेयर्स के मिल गए, मतलब करंट अफेयर्स भी थोड़ा वेट रखता है, है ना। तो ध्यान करिएगा, करंट अफेयर्स को भी देखते रहना है, और वो भी किस किस एरिया से पूछा जा रहा है इसको भी आपको केयर करना है दोस्तों। तो यहाँ पे खेल से पूछा गया, फिर आपका थोड़ा सा gk में भी रहा था, आप ऊपर देखा होगा, नोटिस किया होगा, तो आगे वैसे ही आप नोटिस करते रहो, लास्ट तक आप जरूर देखो, क्योंकि आपको इससे एक आइडिया मिल जाएगा कंप्लीट कि हाँ कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, हिस्ट्री से कितना आ रहा है, ज्योग्राफी से कितना आ रहा है, पॉलिटी से कितना आ रहा है। ये सब चीज़ें देखकर ही आप एक अच्छा स्ट्रेटजी बना पाओगे, जिससे आप जिस पे आप काम करोगे तो अच्छा आपका मार्क्स बनेगा दोस्तों। नहीं तो बस ऐसे ही पढ़ते रह जाओगे, पूरा बुक का क्वेश्चन देखते रह जाओगे, बहुत ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होगा, है ना। तो ध्यान करना है ये सब चीज़ों को, इसीलिए तो क्वेश्चन बैंक देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। सारे के सारे टीचर यही बात इसीलिए सजेस्ट करते हैं कि क्वेश्चन बैंक सबसे पहले देखो, उसके बाद तुम तो अपनी तैयारी करो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। सहारा रेगिस्तान किस महाद्वीप में अवस्थित है? तो दोस्तों सहारा रेगिस्तान जो है वो अफ्रीका में अवस्थित है, है ना। चलिए, जो कि नॉर्थ साउथ के लंबा एक है ना। चलिए, डुरंडो कप किस खेल से संबंधित है दोस्तों? तो डुरंडो कप जो है वो फुटबॉल से संबंधित है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। वर्ष 2014 में नोबेल शांति पुरस्कार के विजेता कौन है? तो दोस्तों ये उस समय का देखिए करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है ना, शांति पुरस्कार, तो पुरस्कार वाला भी आपको अच्छा से केयर करना है ना। देखिए तो इसके जो ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी हो जाएगा, मलाला यूसुफजई और कैलाश सत्यार्थी, है ना। चलिए, बिहू किस राज्य का त्यौहार है? देखिए फेस्टिवल से भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ध्यान करिएगा, है ना। तो ये जो दोस्तों है वो असम का त्यौहार है ना। ये साल भर में 3 बार मनाया जाता है, एक बार कटल सॉरी फसल जो होता है उसका बुआई, और एक बार उसको कटाई पे, और एक बार उसको मेला लगा के बेचने वाला, है ना। तो 3 बार हो गया ना। तो ये एक्चुअली एक फसल के लिए है। चलिए, पेरू का राजधानी कहाँ है? देखिए यहाँ राज राजधानी का भी क्वेश्चन हो गया, तो ये एक्चुअली ये अदर कंट्री का राजधानी का पूछेगा। अब ऐसा तो नहीं है कि आपको आसपास वाला पूछ लेगा, थोड़ा सा ऐसा पूछेगा जो करंट में भी इशू अब रहा हो और आपका थोड़ा यूनिक भी लगे। तो पेरू की राजधानी कहाँ है दोस्तों? तो लीमा है ना, ध्यान करिएगा ऑप्शन सी। चलिए अगला प्रश्न है, चेरनोबिल परमाणु संयंत्र जो अब बंद है कहाँ है? अब देखिए दोस्तों, अब ये करंट अफेयर्स हम लोग के लिए बन सकता है, क्योंकि अभी अभी यूक्रेन और रसिया के बीच वार चल रहा था बहुत ही तगड़ा। तो वहाँ पे क्या हुआ इन दोनों के बीच, ये यू रसिया जो है ना वो चेरनोबिल परमाणु संयंत्र को अपने कब्जे में ले लिया। हालांकि बंद तो था लेकिन फिर भी रख लिया, क्योंकि ये बहुत बड़ा रोल प्ले करता है उसके लिए, है ना। और उसका जो भी स्ट्रैटेजी रहा हो क्यों उसने किया है ना, तो ये यूक्रेन में स्थित है दोस्तों, है ना, ध्यान करिएगा। चलिए, जापान की मुद्रा क्या है दोस्तों? जापान की मुद्रा जो है वो येन है, है ना। चलिए, निम्नलिखित में से किस चक्रवात ने भारत के पूर्वी तट को प्रभावित नहीं किया? पूर्वी तट को प्रभावित नहीं किया, देख लेते हैं।
नीलोफर, एक्चुअली नीलोफर जो है वो आपका राजस्थान वाले एरिया को इफेक्ट किया था, है ना, राजस्थान आपका गुजरात और मध्य प्रदेश वाले एरिया को इफेक्ट किया था, तो इस वजह से इसका आंसर ए हो जाएगा। चलिए, ट्रेन टू पाकिस्तान पुस्तक निम्नलिखित में से किसने लिखी है ना? तो ट्रेन टू पाकिस्तान जो दोस्तों है वो क्या हुआ था कि एक्चुअली जब पाकिस्तान इंडिया से अलग हुआ था उस विषय पे थोड़ा मतलब उसी सब्जेक्ट को बताने की कोशिश की गई है, जो कि खुशवंत सिंह के द्वारा लिखा गया है ना, ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए, विंग्स ऑफ फायर पुस्तक के लेखक कौन थे? तो विंग्स ऑफ फायर देखिए दोस्तों, wings of fire APJ Abdul Kalam sir, है ना। चलिए, भारत एक खोज पुस्तक अहमदाबाद नगर, जो कि अहमदाबाद में ही पड़ता है ना, किला जेल में कारावास के दौरान लिखी गई थी। भारत एक खोज के लेखक कौन थे? भारत एक खोज के लेखक कौन है दोस्तों? तो ये जवाहरलाल नेहरू जी हैं, है ना, जो कि जेल में रहते हुए इन्होंने ये पुस्तक लिखी थी। इनकी ये पुस्तक बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। चलिए, कौन सा देश sugar bowl of the world के रूप में जाना जाता है? एक्चुअली ये चीनी का कटोरा के रूप में जाना जाता है। कौन सा ऐसा देश है? तो क्यूबा है दोस्तों, आपको पता ही है, ऑप्शन ए। चलिए, जल का घनत्व किस ताप पर सर्वाधिक होता है दोस्तों? ऑप्शन डी हो जाएगा, चार डिग्री सेल्सियस पर सबसे ज़्यादा इसका घनत्व होता है ना। संयुक्त राष्ट्र संघ का गठन किस वर्ष हुआ था दोस्तों? तो संयुक्त राष्ट्र संघ का जो गठन हुआ था दोस्तों 1945 में हुआ था दोस्तों, ऑप्शन ए हो जाएगा। चलिए, भारत की आज़ादी के समय भारत के वायसराय कौन थे? भारत के आज़ादी के समय भारत के वायसराय कौन थे दोस्तों? माउंटबेटन हुआ करते थे, है ना। चलिए, कौन आईसीएस अधिकारी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1885 में गठन में शामिल रहा? देखिए दोस्तों, अभी जो हम लोग आईएएस आईपीएस कहते हैं ना, उस समय ये आईसीएस हुआ करता था, है ना, आईसीएस, अभी चल के वो आईएएस बन गया है ना, तो ध्यान करना है। तो उस समय कौन हुआ करते थे दोस्तों? जो कि आपके कांग्रेस के भी वो थे, संस्थापक माने जाते थे, है ना। तो ये ए ओ ह्यूम है दोस्तों, ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए, म्यांमार की नई राजधानी कहाँ है दोस्तों? म्यांमार की नई राजधानी जो है वो नोपिदाव है, है ना, ऑप्शन सी हो जाएगा दोस्तों। चलिए, तमस उपन्यास के लेखक कौन है दोस्तों? तमस उपन्यास के लेखक दोस्तों भीम भीष्म साहनी है, ऑप्शन ए हो जाएगा। चलिए, वर्ष दो हज़ार तेईस चौदह में, सॉरी, वर्ष दो हज़ार तेरह चौदह में रणजी ट्रॉफी किस टीम ने जीती? देखिए यहाँ खेल से भी अच्छे प्रश्न है, तो उस समय जो भी जीता होगा दोस्तों, है ना, तो इसका ऑप्शन सी हो जाएगा दोस्तों, कर्नाटक ने जीता था तेरह चौदह में। तो अभी के हिसाब से आपको इस क्वेश्चन को तैयार कर लेना है, है ना। चलिए, भारतीय आज़ाद आज़ादी के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? तो दोस्तों भारतीय आज़ादी के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे दोस्तों?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एटली हुआ करते थे। चलिए, भारतीय रिजर्व बैंक के वर्तमान गवर्नर है, कौन है? तो दोस्तों ये बात हो रहा है 2015 का, क्योंकि 2015 में एग्जाम हुआ था, तो उस समय भारतीय आरबीआई के गवर्नर कौन थे दोस्तों? तो उस समय थे Raghuram Rajan sir. Option C हो जाएगा इसका राइट आंसर। कमेंट में बताइए कि अभी आरबीआई के गवर्नर कौन है दोस्तों। चलिए, भारत के राष्ट्रीय महिला आयोग की प्रथम अध्यक्ष कौन थी? तो दोस्तों ये उस समय का क्वेश्चन है, मतलब ये प्रथम की बात कर रहा है तो ये एक इतिहास बन जाता है ना, gk बन जाता है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा दोस्तों, जयंती पटनायक। चलिए, भारत और चीन के बीच पंचशील समझौता पर हस्ताक्षर हुआ, कब हुआ था दोस्तों? तो ये हुआ था दोस्तों उन्नीस सौ चौवन में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। भारत में हरित क्रांति के जनक किसे माना जाता है? तो भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है दोस्तों? तो एम एस स्वामीनाथन है दोस्तों। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, आंग सान सू की जो एनएलडी के नेत्री हैं किस देश से संबंध रखती है? एक्चुअली दोस्तों वहाँ की नेता थी, जो कि अब इनको सैनिकों द्वारा इनके इनको अपने हिरासत में लेकर इनको हटा दिया गया दोस्तों, और वहाँ पे सैनिकों का अधिकार हो गया दोस्तों, सैनिक के हाथ में शासन व्यवस्था आ गई दोस्तों। तो ये म्यांमार की एक नेत्री है दोस्तों, है ना, ध्यान करिएगा, म्यांमार की। ये 2021 की बात है दोस्तों, ये जो घटना अभी अभी हुआ है। चलिए, महात्मा गांधी और बाबा साहब अंबेडकर के बीच पूना संधि कब हुआ था दोस्तों? तो ये पूना संधि जो हुआ था वो दलितों के कुछ हित में काम करने को लेकर कुछ चीज़ें आई थी, जो मैकडोनाल्ड जो थे उन्होंने कुछ बिल पास किया था, तो उस पर लेकर कुछ चर्चा, कुछ मतलब कमियां, कुछ ऐसे चीज़ें थी जिस पे इन लोगों को डिस्कस करना जरूरी बन रहा था, तो उसी चीज़ पे बात हुआ इस पैक्ट में, है ना। तो ये 1932 में हुआ दोस्तों। चलिए, गिर का वन शेरों के लिए प्रसिद्ध है, यह कहाँ है? तो ये दोस्तों गुजरात में स्थित है ना। चलिए, गिर गुजरात याद कर लीजिए। प्रसिद्ध पेंटर राजा रवि वर्मा किस रियासत से जुड़े थे दोस्तों? तो ये केरल के त्रावनकोर, एक्चुअली केरल को ही त्रावनकोर वाला एरिया बोला जाता है दोस्तों, है ना, तो वहाँ से जुड़े थे दोस्तों। इसका ऑप्शन हो जाएगा बी राइट आंसर। चलिए, बिहार में बहने वाली नदियों में किसका उद्गम जो है वो अमरकंटक में है दोस्तों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सोन नदी जो है अमरकंटक से आती है, है ना, दक्षिण से आती है। चलिए, किसने नालंदा विश्वविद्यालय में अध्ययन किया दोस्तों? नालंदा विश्वविद्यालय में किसने अध्ययन किया था? तो हैन सॉन्ग थे, जो कि चीन के एक संत हैं, संत थे एक्चुअली, तो उन्होंने ही इसमें अध्ययन किया था दोस्तों। चलिए, पूर्ण स्वराज का संकल्प कांग्रेस के द्वारा कब पारित किया गया दोस्तों? जैसा कि हमें पता है लाहौर का 1930 का जो सेशन था, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी इन्होंने ये ऐलान कर दिया कि ट्वेंटी सिक्स जनवरी को हम लोग पूर्ण स्वराज का ऐलान कर दिया दोस्तों। तो उसीलिए छब्बीस जनवरी भी एक इम्पोर्टेंट डेट बन गया दोस्तों हमारे इतिहास को में, है ना। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा दोस्तों, है ना, ध्यान करिएगा।